तो होता क्या है, इसमें चार कैटेगरीज होती है बेसिकली, है ना। एक होता है trade secrets, जिसमें आप अपनी सीक्रेट इंफॉर्मेशन को प्रोटेक्ट कर सकते हो। जैसे कि कोक का फॉर्मूला है, कोको कोला का फॉर्मूला है, वो उन्होंने सेव कर रखा है, किसी को नहीं बता रखा तो नहीं बता रखा भाई। तो कोई भी न्यू इनोवेशन जो है या कोई ऐसा सीक्रेट फॉर्मूला है तो आप उसको ट्रेड सीक्रेट के तौर पे दोस्तों रोक सकते हो, ताकि आपकी कंपनी का प्रोडक्ट को कॉपी पेस्ट नहीं कर सके। अब ऐसा नहीं है कि भाई कोको कोला जैसी कोई पेप्सी या बाकी कंपनी नहीं दे रही है, वो भी दे रही है, लेकिन उनका फॉर्मूला जो है वो सेफ है, मतलब समझ गए। trademark के बारे में बात करें तो आप trademark के द्वारा दोस्तों अपने ब्रांड को प्रोटेक्ट कर सकते हो, है ना। trademark करवा लिया, जैसे कि आधा खाया हुआ एप्पल, अब ये क्या है, ये trademark है एप्पल के पास में, आप कोई दूसरी कंपनी ऐसा trademark यूज नहीं कर सकती, है ना। अपना जो class24 का लोगो है वो कोई और नहीं कर सकता, अपना ठीक है वाईफाई सिटी का जो लोगो था वो कोई और कॉपी नहीं कर सकता। इस तरीके से जो भी आपके ट्रेडमार्क्स होते हैं आप उसमें लोगोस को trademark के अंदर यूज करते हो, आपके नाम को यूज करते हो कि सेम नाम का जो कोई और स्टार्ट नहीं कर सकता, सेम कैटेगरी में स्टार्ट नहीं कर सकता, तो trademark कराना जरूरी होता है। ओके, वैसे ही अगर मान लीजिए आपने कोई स्क्रिप्ट लिखी है, कोई गाना लिखा है, कोई म्यूजिक लिखा है, कोई लिटरेचर, कोई आर्टिस्टिक काम किया है, कोई पेंटिंग बनाई है, कुछ भी किया है, तो आप उसको copyright करवा सकते हो, समझ रहे हो। कोई मूवी है, बुक है, ड्राइंग है, तो वो copyright होती है एक्चुअली में। उसी प्रकार से patent भी होते हैं। अगर आपने देख ली, मान लीजिए कोई ऐसा फीचर लॉन्च किया है आपने, कोई ऐसी टेक्नोलॉजी, कोई ऐसा नया काम किया है, तो आप उसको patent करवा सकते हो, है ना। बिल गेट्स के तो दोस्तों मैक्सिमम जो उन्होंने जिंदगी में पैसा कमाया patent के थ्रू कमाया। हर चीज को आइडिया का भी patent नहीं होता, लेकिन वो तो जुगाड़ लगा के आइडिया को भी patent कर लेते थे, समझ रहे हो मेरी बात। तो उसके बाद कोई भी अगर वो काम स्टार्ट करेगा तो उनको ये पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि जो है ना स्वाइप फीचर, जो आईफोन का जो डिजाइन का फीचर है स्वाइप करने का, तो ये इन्होंने patent करवा रखा है। कोई और अगर इसको यूज करेगा तो आईफोन से परमिशन लेनी पड़ेगी और पैसा देना।